एक ओर जहां Gig Workers के लिए रोजगार के अवसर बढ़ रहे हैं, तो वहीं दूसरी ओर Frontline Jobs यानी पक्की नौकरियों में बड़ी गिरावट देखने को मिल रही है। वित्त वर्ष 2022-23 में Frontline Jobs यानी पक्की नौकरियां साढ़े सत्रह फीसद की गिरावट आई इनमें। इससे पहले वित्त वर्ष 2021 में 22 में कोविड के बाद इकोनॉमी में दोबारा खुलने से Frontline Workers के लिए Demand में जोरदार उछाल आया था। 22-23 के दौरान भारत में 66 लाख Frontline Jobs पैदा हुए, जबकि वित्त वर्ष 21-22 में इनकी संख्या 80 लाख थी। यानी पक्की नौकरियां घट रही हैं और बुकिंग पर आप काम करिए, कॉन्ट्रैक्ट पर काम करिए, ऐसी नौकरियों की, अ, जो संख्या है वो बढ़ रही है। सर, क्या बताता है ये ट्रेंड?
ये बड़ा रुख है भारतीय रोजगार बाजार में। हम लोग एक इकोनॉमिकम में इस पर विस्तार से चर्चा कर चुके हैं कि भारत धीमे धीमे अस्थायी नौकरियों का बाजार बनता जा रहा है, सरकारी स्तर पर भी और निजी स्तर पर भी। आंकड़ा बताता है कि जो, जो स्थायी नौकरियों के, के, के काम करने वाले लोग हैं वहाँ पर अब लोगों की मांग घट रही है। वो कौन से काम हैं? सेल्स और मार्केटिंग डेवलपमेंट एग्जीक्यूटिव्स के काम हैं, कॉल सेंटर वर्कर्स के काम हैं। इसके अलावा जो ऑफिस में, में जो सहयोगी स्टाफ, हाउसकीपिंग स्टाफ है उसका काम है। ये सारे काम अब स्थायी कर्मचारियों की जगह अस्थायी एजेंसियों के पास जा रहे हैं और इसमें टेम्पिंग, जिसको कि अंग्रेजी में कहा जाता है, गिग वर्कर कर लें कहें, इन कर्मचारियों की मांग बढ़ रही है। वजह दो है कि एक तो स्थायी कर्मचारी रखने पर कंपनियों की लागत ज़्यादा होती है, कॉन्ट्रैक्ट पर रखे हुए कर्मचारियों के, के हित लाभों की और उनके बेनिफिट्स की बहुत ज़्यादा जिम्मेदारियां नहीं होती कंपनी के ऊपर, और दूसरा ये प्रोजेक्ट के आधार पर, काम के आधार पर ये काम दिया जा सकता है और इसको समाप्त भी किया जा सकता है। ये प्रक्रिया कोविड के दौरान थोड़ी तेज़ी से आगे निकली थी और इसके बाद अब ये धीरे-धीरे स्थापित हो गई है। बेटर प्लेस की रिपोर्ट बताती है कि दरअसल गिग और टेम्पिंग अब भारतीय रोजगार व्यवस्था का जो बाहरी हिस्सा था, जो हाशिए का हिस्सा था, वो मुख्य धारा में आ गया है। ये माना जाता था कि जब ज़रूरत हो तब कॉन्ट्रैक्ट पर या, या अस्थायी श्रमिकों को रखा जाए, लेकिन अब धीरे-धीरे मुख्य धारा में आ गया। सरकारी कंपनियों में भी आंकड़ा आ चुका है कि पिछले दो साल के दौरान अस्थायी कर्मचारियों की संख्या में सबसे ज़्यादा तेज़ी से बढ़ोतरी हुई है। इसके अपने बड़े कॉन्सिक्वेंसेज हैं। भारत में भी श्रम सुरक्षा का बाजार इतना अच्छा नहीं है, Gig Workers और, और टेम्परेरी कर्मचारियों के पास भविष्य की कोई सुरक्षा नहीं है, उनके वेतन के नियमों को लेकर तमाम तरीके की उलझन है। लेकिन अर्थव्यवस्था का जो स्वरूप है वो ऐसा दिखा, दिखाई दे रहा है कि अब भारत में धीमे-धीमे अस्थायी नौकरियां और कंसल्टिंग के आधार पर और टेम्परेरी नौकरियों में ही बढ़ोतरी होगी।